नमस्कार, VKB NEWS के खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आज आप देख रहे हैं देश, प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। कोरोना काल में मसीहा बनकर उभरे अभिनेता सोनू सूद के खिलाफ इनकम टैक्स विभाग ने शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। लोगों को हैरानी हो रही है कि ऐसा क्यों, पर जानकार मानते हैं कि सब पॉलिटिक्स है। दरअसल अरविंद केजरीवाल की आम आदमी पार्टी और सोनू सूद की नजदीकियों के कारण यह कार्रवाई मानी जा रही है। हालांकि सूद ने साफ कर दिया है कि वह आम आदमी पार्टी में शामिल नहीं हो रहे हैं। यह बात और है कि अरविंद केजरीवाल ने इनकम टैक्स के सर्वे के बीच सोनू सूद का साथ देने की बात जरूर कही है। साकीनाका मामले के बाद हो रही किरकिरी के बाद से प्रदेश की पुलिस एक्शन मोड में है। मुख्यमंत्री के आदेश के बाद पुलिस के आला अधिकारियों ने अपने मातहतों को दो टूक कह दिया है कि अब किसी प्रकार की कोताही बर्दाश्त नहीं होगी। इसी आदेश का अमल नासिक में नजर आया। आवारा और मनचलों की पुलिस जमकर खबर ले रही है। बड़ी खबर यह भी है कि नौकरियों में आरक्षण से जुड़े मसले को राज्य सरकार ने हल करते हुए नई पहल की है। इसके अनुसार प्रदेश के आदिवासी बहुल आठ जिलों में सी और डी समूह की सरकारी नौकरियों में भर्ती के लिए संशोधित आरक्षण लागू करने को राज्य मंत्रिमंडल ने मंजूरी दे दी है। राज कुंद्रा की मुश्किलें और बढ़ सकती है। एक हजार चार सौ सड़सठ पन्नों के आरोप पत्र में पुलिस ने कहा है कि फिल्म इंडस्ट्री में काम पाने के लिए संघर्ष कर रही नई लड़कियों की मजबूरी व उनकी कमजोर माली हालत का फायदा उठाकर उनकी अश्लील फिल्म बनाई जाती थी। इनकी शर्मनाक हरकतों को बदनामी के डर से कम ही लड़कियां सामने आकर पोल खोल पाती हैं। इसके साथ ही बॉम्बे हाई कोर्ट ने बुधवार को कहा है कि केंद्र सरकार की no objection to return to India प्रमाण पत्र से जुड़ी नीति मेडिकल रिसर्च स्कॉलर के मामले में लागू नहीं होगी। मामला उस याचिकाकर्ता से जुड़ा है जिसने अमेरिका के एक अस्पताल में इंटर्नशिप स्वीकार करने के बाद जे वन वीजा के लिए आवेदन किया था, मगर उसके लिए यह प्रमाण पत्र जरूरी था। आइए प्रदेश की इन पांच बड़ी खबरों को विस्तार से जानते हैं।
इनकम टैक्स विभाग ने अभिनेता सोनू सूद पर शिकंजा कसना शुरू कर दिया है। अब उनकी प्रॉपर्टीज को लेकर मुंबई आयकर विभाग सर्वे कर रहा है। खबर है कि उनकी कंपनियों को लेकर आयकर विभाग ने करीब छह जगहों पर सर्वे किया है। दरअसल मामला लखनऊ के एक रियल एस्टेट कंपनी और सोनू सूद की फर्म के बीच एक लैंड डील हुई है, जिसका सर्वे आयकर विभाग कर रहा है। मगर जानकार इस सर्वे को राजनीति से भी जोड़कर देख रहे हैं, चूंकि हाल ही में bollywood अभिनेता सोनू सूद आम आदमी पार्टी के संस्थापक और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल से मिले थे। इसके बाद से ही कयास लगाए जाने लगे थे कि वह राजनीति में आ सकते हैं। कोरोना काल में जिस तरह से उन्होंने लोगों की खूब मदद की है, उससे भी ऐसे कयास लग रहे थे कि वह राजनीति में आ सकते हैं। हालांकि सोनू सूद ने लोगों के उस कयास को सिरे से खारिज कर दिया है कि वह आम आदमी पार्टी में शामिल होने वाले हैं।
केजरीवाल से उनकी मुलाकात के कुछ दिन बाद ही सोनू सूद पर आयकर सर्वे शुरू हो गया है। इस बीच भले ही सोनू सूद ने साफ कर दिया है कि वह आम आदमी पार्टी में शामिल नहीं हो रहे हैं, लेकिन अरविंद केजरीवाल ने इनकम टैक्स के सर्वे के बीच सोनू सूद का साथ देने की बात कही है। दुष्कर्म के मामले थमते नजर आ रहे, लिहाजा पुलिस और प्रशासन दोनों ही गंभीर है। लोगों में भी जागरूकता फैलाई जा रही है ताकि दोषियों को त्वरित सजा दी जा सके। हाल ही की घटना है, जालना जिले के एक छोटे से गांव में 12 साल की नाबालिग के साथ पैंसठ वर्ष के व्यक्ति ने दुष्कर्म किया। इस घटना से लोग हैरान हैं। बताया जा रहा है कि पीड़ित लड़की अपने घर के सामने मुर्गियों को दाना खिला रही थी। आरोपी किसी परेशानी का जिक्र करते हुए उसे साथ चलने को कहा। पीड़िता इंसानियत के नाते चली गई। फिर उसने नाबालिग को दबोच लिया और बंद कमरे में अस्मत लूट ली। बदनापुर पुलिस स्टेशन में आरोपी के खिलाफ केस दर्ज कर उसे गिरफ्तार किया है। बहरहाल साकीनाका मामले के बाद हो रही किरकिरी के बाद से प्रदेश की पुलिस एक्शन मोड में है। मुख्यमंत्री के आदेश के बाद पुलिस के आला अधिकारियों ने अपने मातहतों को दो टूक आदेश दे दिया है कि अब किसी प्रकार की कोताही बर्दाश्त नहीं होगी। इसी आदेश का अमल नासिक में नजर आया। आवारा और मंचलों की पुलिस जमकर खबर ले रही है। बीती रात महिला पुलिस ने नासिक शहर के अलग अलग भागों में खाद्य पदार्थ दुकान के बाहर बैठकर शराब पीने वालों की खबर ली। सूत्रों ने बताया कि प्रदेश भर में अब इसी तरह एक्शन नजर आएंगे। नौकरियों में आरक्षण से जुड़े मसले को राज्य सरकार ने हल करते हुए नई पहल की है। इसके अनुसार प्रदेश के आदिवासी बहुल आठ जिलों में सी और डी समूह की सरकारी नौकरियों में भर्ती के लिए संशोधित आरक्षण लागू करने को राज्य मंत्रिमंडल ने मंजूरी दी है। इसमें यवतमाल, चंद्रपुर, गढ़चिरौली, नासिक, धुलिया, नंदुरबार, पालघर और रायगढ़ जिले का समावेश है। मंत्रिमंडल के फैसले के अनुसार नासिक, धुलिया, नंदुरबार और पालघर में सी और डी समूह की सरकारी नौकरियों में ओबीसी को 15 प्रतिशत आरक्षण लागू होगा, जबकि यवतमाल में 17 प्रतिशत, चंद्रपुर में 19 प्रतिशत, गढ़चिरौली में 17 प्रतिशत और रायगढ़ में 19 प्रतिशत ओबीसी आरक्षण लागू होगा, जबकि शेष जिलों में 27 प्रतिशत ओबीसी आरक्षण पहले की तरह कायम रहेगा। खाद्य नागरिक आपूर्ति व ग्राहक संरक्षण मंत्री छगन भुजबल ने कहा कि राज्य में पेशा कानून लागू होने के बाद आठ जिलों में आदिवासियों का आरक्षण बढ़ गया था, लेकिन इन जिलों में ओबीसी आरक्षण कम हो गया था। इसके मद्देनजर सरकारी नौकरियों के आरक्षण के फार्मूले में संशोधन करने का फैसला लिया गया है। सरकार के इस फैसले से संबंधित जिलों में आरक्षण के पात्र उम्मीदवारों को फायदा होगा। मुंबई पुलिस ने राज कुंद्रा सहित चार आरोपियों के खिलाफ महानगर की किल्ला कोर्ट में पूरक आरोप पत्र दायर किया है। पूरक आरोप पत्र में कुंद्रा के अलावा रायन थोरपे का नाम है, जबकि आरोप पत्र में यश ठाकुर उर्फ अरविंद कुमार श्रीवास्तव व प्रदीप बख्शी को फरार आरोपी दिखाया गया है। चौदह पन्नों के आरोप पत्र को लेकर पुलिस की ओर से दी गई जानकारी के मुताबिक फिल्म इंडस्ट्री में काम पाने के लिए संघर्ष कर रही नई लड़कियों की मजबूरी व उनकी कमजोर माली हालत का फायदा उठाकर उनकी अश्लील फिल्म बनाई जाती थी। फिर इन अश्लील वीडियो को विभिन्न वेबसाइट व मोबाइल ऐप पर अपलोड किया जाता था। इसके बाद सब्सक्रिप्शन के जरिए इन वीडियो को बेचा जाता था। इसके जरिए आरोपी लाखों रुपए की कमाई करते थे, लेकिन पीड़ित महिलाओं को नाम मात्र की रकम देते थे। कई बार तो अश्लील फिल्म में काम करने वाली लड़कियों को कुछ भी नहीं दिया जाता था। इस तरह से उनके साथ धोखाधड़ी की जाती थी। पुलिस ने दावा किया है कि मामले में गिरफ्तार आरोपी राजकुंद्रा व थोरपे ने इस प्रकरण में महत्वपूर्ण सबूत साबित होने वाले व्हाट्सएप चैट, ईमेल व खुद के मोबाइल फोन व लैपटॉप नष्ट किए हैं। पूरक आरोप पत्र दायर करने के बाद आरोप पत्र के पन्नों की संख्या बढ़कर चार हजार नौ सौ छियानवे हो गई है और कुल आरोपी तेरह हो गए हैं, जिसमें से दो आरोपी फरार है। डॉक्टरों को भारत से बाहर जाने से रोकने के लिए केंद्र सरकार ने मेडिकल डिग्री धारकों को एनओआरआई प्रमाण पत्र जारी न करने का निर्णय किया है। यह मामला इसी नियम और याचिकाकर्ता से जुड़ी है। नई मुंबई के डीवाई पाटिल कॉलेज से एमबीबीएस की पढ़ाई करने वाली वैष्णव ने अमेरिका के एक अस्पताल में इंटर्नशिप स्वीकार की थी और फिर जे वन वीजा के लिए आवेदन किया था। याचिका में वैष्णव ने कहा था कि जे वन वीजा पर पाँच साल से अधिक नहीं रहा जा सकता है, इसलिए मैंने वैष्णव ग्रीन कार्ड के लिए आवेदन किया था, किंतु बिना एनओआरआई प्रमाण पत्र के बिना ग्रीन कार्ड नहीं जारी किया जा सकता है। इस मामले में बॉम्बे हाईकोर्ट ने बुधवार को कहा है कि केंद्र सरकार no objection to return to India प्रमाण पत्र से जुड़ी नीति मेडिकल रिसर्च स्कॉलर के मामले में लागू नहीं होगी। न्यायमूर्ति आर डी धानुका व न्यायमूर्ति रिया छागला की खंडपीठ ने यह बात कहते हुए केंद्र सरकार को पाँच सप्ताह के भीतर 27 वर्षीय अवनी वैष्णव को एनओआरआई प्रमाण पत्र जारी करने का निर्देश दिया है। खंडपीठ ने कहा कि याचिकाकर्ता को जारी किए जाने वाले एनओआरआई प्रमाण पत्र में एक क्लॉज लिखा जाए कि यदि वह अमेरिका में डॉक्टर के तौर पर प्रैक्टिस करेगी तो उसका प्रमाण पत्र रद्द कर दिया जाएगा। खंडपीठ ने पाया कि याचिकाकर्ता वैष्णव एमबीबीएस की डिग्री होने के बावजूद डॉक्टर के तौर पर प्रैक्टिस नहीं करना चाहती है, वे रिसर्च स्कॉलर के तौर पर काम करना चाहती है, इसलिए उन्हें एनओआरआई प्रमाण पत्र जारी किया जाए।
राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत अगले महीने जम्मू कश्मीर का दौरा करने वाले हैं। जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 और 35 ए के खत्म होने के बाद यह उनकी पहली यात्रा होगी। उनका कार्यक्रम बहुत व्यस्त है क्योंकि यह यात्रा दो साल से अधिक के अंतराल के बाद हो रही है। जाहिर है राजनीति गर्म होगी ही, देश ही नहीं विदेश में भी इनका इस यात्रा को लेकर अटकलों का बाजार गर्म है, खासकर पाकिस्तान में। राजनीतिक माहौल Republican Party of India RPI के राष्ट्रीय अध्यक्ष केंद्रीय राज्य मंत्री रामदास आठवले ने भी गर्म किया है। उन्होंने भाजपा के साथ गठबंधन कर उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव में उतरने की घोषणा की है।
स्वभाव के अनुसार मजाकिया लहजे में कहा कि हम बसपा के वोट बैंक में सेंध लगाएंगे। राजनीति से जुड़ी बड़ी खबर ये भी है कि कांग्रेस के एक पैनल ने पार्टी अध्यक्ष सोनिया गांधी से 27 सितंबर को बुलाए गए किसानों के भारत बंद को समर्थन देने की सिफारिश की है। कमेटी की अध्यक्षता कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह के साथ में है। माना जा रहा है कि पैनल ने मंगलवार को अपनी पहली बैठक के बाद सोनिया गांधी को यह सिफारिश भेजी है। सोनिया गांधी अगर हाँ करती है तो किसान आंदोलन को और बल मिलेगा। इस बीच दिल्ली सरकार ने अपनी नई आबकारी नीति को लागू करने की कवायद तेज कर दी है। इसके तहत 1 अक्टूबर से शराब की सभी प्राइवेट दुकानें हमेशा के लिए बंद कर दी जाएंगी। वहीं निजी वेंडरों द्वारा शराब की खुदरा बिक्री के लिए नया लाइसेंस 17 नवंबर से अमल में आ जाएगा। मध्य प्रदेश में मुरैना निवासी 23 साल के लड़के ने 21 साल की लड़की के साथ 16 अगस्त को ग्वालियर के लोहा मंडी किला गेट स्थित आर्य समाज मंदिर में लव मैरिज की। आर्य समाज ने इस मैरिज का सर्टिफिकेट भी दिया, लेकिन अदालत ने अपनी सहमति नहीं दी। पर क्यों? आइए इसे जानने के लिए इन खबरों पर विस्तृत नजर डालते हैं।
राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत अगले महीने जम्मू कश्मीर का दौरा करने वाले हैं। जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 और 35 ए के खत्म होने के बाद मोहन भागवत की ये पहली यात्रा होगी। सूत्रों की माने तो मोहन भागवत 1 अक्टूबर से 3 अक्टूबर तक केंद्र शासित प्रदेश की अपनी तीन दिवसीय यात्रा के दौरान प्रबुद्ध वर्ग के सदस्यों के साथ बातचीत करेंगे। उनका कार्यक्रम बहुत व्यस्त है, क्योंकि ये यात्रा दो साल से अधिक के अंतराल के बाद हो रही है। सूत्रों ने कहा कि जम्मू में बुद्धजीवियों से मिलना ही एकमात्र सार्वजनिक कार्यक्रम है, जिसमें भागवत शामिल होंगे। संघ के सूत्रों ने कहा कि आरएसएस के सरसंघचालक आमतौर पर हर प्रांत में दो साल में एक बार आते हैं। कोरोना महामारी के कारण पिछले दो वर्षों में मोहन भागवत ने कम ही यात्रा की है। सूत्रों ने कहा कि आर्टिकल 370 और 35 ए को निरस्त करने के बाद केंद्र शासित प्रदेश की अपनी पहली यात्रा के रूप में भागवत महामारी की वजह से पहले नहीं जा सके। आरएसएस प्रमुख जम्मू कश्मीर में काम कर रहे प्रचारकों और आरएसएस से जुड़े संगठनों के प्रमुखों से मुलाकात करेंगे और जमीनी हालत का जायजा लेंगे। Republican Party of India RPI के राष्ट्रीय अध्यक्ष, केंद्रीय राज्य मंत्री रामदास आठवले ने कहा कि उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव 2022 में उनकी पार्टी भाजपा के साथ मिलकर लड़ेगी। सीटों के बंटवारे को लेकर भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा एवं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह से चल रही बातचीत में जल्द ही निर्णय लिया जाएगा।
26 सितंबर से आरपीआई बहुजन कल्याण यात्रा की शुरुआत सहारनपुर से होगी। ये यात्रा सभी मंडल एवं जिलों में होते हुए 18 दिसंबर को लखनऊ पहुंचेगी। लखनऊ के रमाबाई अंबेडकर पार्क में जनसभा होगी। उन्होंने साफ कहा कि हम भाजपा के साथ गठबंधन के बाद बसपा के वोट बैंक में सेंध लगाएँगे। आठवले ने उम्मीद जताई कि भाजपा उन्हें 10 से 12 सीटें दे सकती है। आठवले ने कहा कि उनकी योजना है कि अनुसूचित जाति एवं मुस्लिम बहुल सीटों पर पार्टी अपने प्रत्याशी लड़ाए। आठवले ने गोरखपुर में हुई सभा में बड़ी संख्या में लोगों की मौजूदगी को रेखांकित किया और कहा कि उनकी पार्टी आरपीआई का उद्देश्य समाज के सभी वर्गों को जोड़ने का है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में आम लोगों के हित में कई लाभार्थी परक योजनाएँ चल रही है, जिससे लोगों को काफी फायदा मिला है। उन्होंने अंतर्जातीय विवाह को बढ़ावा देने की जरूरत पर जोर दिया। कहा कि देश में करीब 1.25 लाख अंतर्जातीय विवाह हुए हैं। सामाजिक समरसता के लिए ये बेहद जरूरी है। कांग्रेस के एक पैनल पार्टी ने अध्यक्ष सोनिया गांधी से सिफारिश की है कि 27 सितंबर को बुलाए किसानों के भारत बंद को समर्थन दिया जाए। कमेटी की अध्यक्षता कांग्रेस नेता दिग्विजय सिंह के हाथ में है। माना जा रहा है कि पैनल ने मंगलवार को अपनी पहली बैठक के बाद सोनिया गांधी को ये सिफारिश भेजी है। इस बैठक में कांग्रेस महासचिव प्रियंका गांधी वाड्रा सहित पैनल के सभी सदस्य शामिल हुए थे। रिपोर्ट के मुताबिक एक पार्टी सूत्र ने कहा, किसी भी राजनीतिक पार्टी के समर्थन के बिना भारत के किसान बिना थके कृषि कानूनों के खिलाफ विरोध प्रदर्शन जारी रखे हुए हैं। कांग्रेस पार्टी भी इन कानूनों को वापस लेने की मांग कर रही थी। इसलिए कमेटी ने कांग्रेस अध्यक्ष से सिफारिश की है कि किसानों के भारत बंद को पार्टी पूरी तरह समर्थन दे। अब कांग्रेस अध्यक्ष इस मामले में आखिरी फैसला लेंगी। माना यह भी जा रहा है कि भारत बंद का आह्वान करने वाला किसान संगठन संयुक्त किसान मोर्चा भी नेताओं और अन्य संगठनों से समर्थन की मांग कर सकता है। इस बीच कांग्रेस ने 20 से 30 सितंबर के बीच देश भर में अपनी प्रदेश इकाइयों को केंद्र सरकार के आर्थिक, सामाजिक और कोविड रोधी नीतियों को लेकर धरना प्रदर्शन करने को कहा है। दिल्ली सरकार ने अपनी नई आबकारी नीति को लागू करने की कवायद तेज कर दी है। इसके तहत इसके तहत एक अक्टूबर से शराब की सभी प्राइवेट दुकानें हमेशा के लिए बंद कर दी जाएगी। वहीं निजी वेंडरों द्वारा शराब की खुदरा बिक्री के लिए नया लाइसेंस 17 नवंबर से अमल में आ जाएगा। इसके साथ ही सरकार खुदरा शराब कारोबार से निकल जाएगी। बता दें कि राजधानी में कुल 850 खुदरा शराब दुकानों में से करीब 60 फीसदी दुकानें दिल्ली सरकार की एजेंसियों द्वारा संचालित हैं, जहां शराब खरीदने का अनुभव अच्छा नहीं रहता है। इसी वजह से सरकार ने ये बड़ा कदम उठाया है। दिल्ली के उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने कहा कि पुरानी नीति के तहत बिक्री की जा रही शराब के दुकानों को धीरे-धीरे वाइंड अप किया जाएगा। नई आबकारी नीति के तहत दिल्ली को 32 जोन में बांटकर लाइसेंस आवंटन की प्रक्रिया पूरी कर ली गई है।
इससे दिल्ली सरकार को करीब दस हजार करोड़ का फायदा होगा। फिलहाल राजधानी दिल्ली में कुल 850 खुदरा शराब दुकानों में से करीब 60 फीसदी दुकानें दिल्ली सरकार की एजेंसियों द्वारा संचालित है, जहां शराब खरीदने का अनुभव अच्छा नहीं रहता है। सरकारी शराब की दुकानें निजी दुकानों की तुलना में कम राजस्व देती है। सूत्रों के मुताबिक नई आबकारी नीति से सरकार के रेवेन्यू में 20 फीसदी तक बढ़ोतरी होगी। मध्य प्रदेश में मुरैना निवासी 23 साल के लड़के ने 21 साल की लड़की के साथ 16 अगस्त को ग्वालियर के लोहा मंडी किला गेट स्थित आर्य समाज मंदिर में लव मैरिज की। आर्य समाज ने इस मैरिज का सर्टिफिकेट भी दिया। इसके बाद दोनों ने हाई कोर्ट में अपनी सुरक्षा को लेकर एक याचिका दायर की थी। इस दौरान याचिकाकर्ता ने तर्क दिया कि दोनों ने लव मैरिज की है, दोनों के परिजन झूठी शिकायतें कर रहे हैं जिन पर कार्रवाई न की जाए। वैवाहिक संबंधों को मजबूत बनाने के लिए उनको सुरक्षा प्रदान की जाए, उनकी जान को लोगों से खतरा है। लेकिन ग्वालियर खंडपीठ ने दो टूक कहा कि सिर्फ माला पहनाने से शादी नहीं हो जाती, उसके लिए पूरे विधि विधान के साथ अग्नि के साथ फेरे लेने जरूरी है। हाईकोर्ट ने ये टिप्पणी आर्य समाज मंदिर में शादी करने का दावा कर रहे मुरैना के कपल की सुनवाई के दौरान की। कपल ने शादी के बाद हाईकोर्ट से सुरक्षा मांगी थी। सुनवाई के दौरान कोर्ट ने कहा कि इस याचिका को खारिज किया जाता है क्योंकि इसमें एक भी ऐसा साक्ष्य प्रस्तुत नहीं किया गया जिससे पता चले कि प्रेमी प्रेमिका को धमकी मिली है या वे पुलिस के पास गए। पूरी सुनवाई के बाद कोर्ट ने याचिका खारिज कर दी।
अमेरिका हवाना सिंड्रोम को लेकर सतर्क है और अपने सभी सैन्य कर्मियों, नागरिक अधिकारियों और ठेकेदारों से हवाना में अमेरिकी दूतावास के राजनयिक और खुफिया एजेंसी सीआईए अधिकारियों को हुई बीमारियों की तरह किसी भी विषम स्वास्थ्य प्रकरण को रिपोर्ट करने को कहा है। चीन की चालबाजी कम होने का नाम नहीं ले रही है। पूर्वी लद्दाख में भले ही सीमा विवाद को लेकर लाख चीन शांति और डिसएंगेजमेंट का राग अलाप ले, मगर हकीकत यह है कि वह भारत को इन बातों में फुसलाकर अपने मंसूबों को पूरा करना चाहता है। इस बीच खबर है कि अमेरिका अंतर्राष्ट्रीय यात्राओं की नई व्यवस्था तैयार कर रहा है। इस व्यवस्था में लोगों की कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग को संभव बनाया जाएगा। फिलहाल ज्यादातर देशों के साथ अमेरिका ने सीमाएं बंद कर रखी हैं। अमेरिका का कहना है कि जब कोरोना वायरस के कारण लगी पाबंदियां हटाई जाएगी और अंतर्राष्ट्रीय यात्रा शुरू हो जाएगी, तब एक नया सिस्टम इस्तेमाल किया जाएगा। अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और ब्रिटेन ने एक नया समझौता किया है, जिसके तहत ऑस्ट्रेलिया को परमाणु पनडुब्बी बनाने की तकनीक मिलेगी। अपने पड़ोस में हुए इस समझौते को चीन ने शीत युद्ध वाली सोच बताया है। अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और यूनाइटेड किंगडम ने मिलकर एक नया रक्षा समूह बनाया है, जो विशेषकर हिंद प्रशांत क्षेत्र पर केंद्रित होगा। कोरियाई देशों में तनाव बढ़ाने वाले मिसाइल परीक्षणों के बीच अब उत्तर कोरिया ने अनोखा दावा किया है कि उसकी बैलिस्टिक मिसाइलें ट्रेन से फायर की गई थी। रेलकार आधारित मिसाइल लॉन्चर की मदद से उत्तर कोरिया कम कीमत पर ज्यादा मिसाइलें उतारने का प्लान बना रहा है।
दुनिया भर की इन पांच बड़ी खबरों पर आइए डालते हैं विस्तृत नजर। अमेरिका ने सभी सैन्य कर्मियों, नागरिक अधिकारियों और ठेकेदारों से हवाना में अमेरिकी दूतावास के राजनयिक और खुफिया एजेंसी सीआईए अधिकारियों को हुई बीमारियों की तरह किसी भी विषम स्वास्थ्य प्रकरण को रिपोर्ट करने को कहा है। इसे लेकर अमेरिकी डिफेंस सेक्रेटरी लॉयड ऑस्टिन ने चिट्ठी लिखी है ताकि जिन्हें जरूरत हो उन्हें इलाज मिल सके। हाल के दिनों में कई अधिकारी एक तरह की बीमारी से पीड़ित हुए हैं। इसमें हवाना सिंड्रोम जैसे कि मतली, सिर दर्द और चक्कर जैसे लक्षण हैं। सीआईए के deputy director David S Cohen ने बीमार हो रहे अधिकारियों को लेकर बताया है कि हम नतीजे के करीब पहुंच रहे हैं, लेकिन अब तक किसी फैसले पर नहीं पहुंचे हैं। उन्होंने इसे क्लासिक खुफिया समस्या बताया है। कहा है कि ये एक गंभीर समस्या है, ये हमारे अधिकारियों को प्रभावित कर रहा है, हम इसका पता कर रहे हैं। कुछ अमेरिकी अधिकारियों का मानना है कि इसके पीछे कई देशों की खुफिया एजेंसियां शामिल हो सकती हैं, जिनका अलग-अलग मकसद हो सकता है। कुछ अमेरिकी अधिकारियों का मानना है कि रूसी खुफिया एजेंसी जीआरयू का इसमें हाथ हो सकता है। चीन की फितरत ही दगाबाजी है और यही वजह है कि वह बार-बार भारत को धोखा दे रहा है। पूर्वी लद्दाख में भले ही सीमा विवाद को लेकर लाख चीन शांति और डिसएंगेजमेंट का राग अलाप ले, मगर हकीकत ये है कि वह भारत को इन बातों में फुसलाकर अपने मंसूबों को पूरा करना चाहता है। भारत और चीन के बीच पूर्व लद्दाख के प्रमुख क्षेत्रों से सेना हटाने पर बनी सहमति के बाद भी पीपल्स लिबरेशन आर्मी वास्तविक नियंत्रण रेखा के साथ बुनियादी ढांचे का निर्माण जारी रखे हुए है। सैटेलाइट तस्वीरों से खुलासा हुआ है कि चीन देपसांग इलाके पर अपनी पकड़ को और ज्यादा मजबूत करने में जुट गया है और सड़क का काम तेजी से कर रहा है। रिपोर्ट बताती है कि देपसांग इलाके में बुनियादी ढांचे का निर्माण जारी रखना भारत के प्रति चीन के असली इरादे को दर्शाता है। चीन अपनी सड़कों को न सिर्फ चौड़ा कर रहा है बल्कि उसकी मरम्मत भी कर रहा है ताकि उसकी पहुंच आसान हो जाए। बता दें कि पिछले साल पूर्वी लद्दाख में गतिरोध के बाद तनाव वाले बिंदुओं पर शांति कायम करने के लिए दोनों देशों में कई स्तर की सैन्य वार्ता हुई थी और दोनों देशों के बीच डिसएंगेजमेंट पर सहमति बनी थी। अमेरिका अंतर्राष्ट्रीय यात्राओं की नई व्यवस्था तैयार कर रहा है। इस व्यवस्था में लोगों की कॉन्टैक्ट ट्रेसिंग को संभव बनाया जाएगा। फिलहाल ज्यादातर देशों के साथ अमेरिका ने सीमाएं बंद रखी है। अमेरिका का कहना है कि जब कोरोना वायरस के कारण लंबी पाबंदियां हटाई जाएगी और अंतर्राष्ट्रीय यात्रा शुरू हो जाएगी, तब एक नया सिस्टम इस्तेमाल किया जाएगा। व्हाइट हाउस के एक वरिष्ठ अधिकारी जेफ जेंट्स ने कहा है कि अमेरिका के ट्रैवल एंड टूरिज्म बोर्ड की फिलहाल पाबंदियां हटाने की कोई योजना नहीं है। कोरोना वायरस के लिए प्रतिक्रिया संयोजक जिएंट्स ने कहा कि अमेरिका और बाकी दुनिया में भी डेल्टा वेरिएंट के बढ़ते मामलों के चलते फिलहाल यात्राओं पर प्रतिबंध लगा रहेगा। जब हम ज्यादा लोगों को अमेरिका की यात्रा की इजाजत देंगे, तब भी अमेरिकी लोगों को भरोसा होना चाहिए कि नई व्यवस्था पूरी तरह सुरक्षित है।
अमेरिका की वाणिज्य मंत्री जीना रेमांडो भी उस बैठक में मौजूद थी, जहां यह चर्चा हुई। उन्होंने कहा कि कोविड के मामलों में बार-बार हो रही वृद्धि यात्रा प्रतिबंधों को हटाने नहीं दे रही है। हम एक मैट्रिक्स आधारित व्यवस्था लाना चाहते हैं, लेकिन वैसा करने से पहले हमें अपने यहाँ की स्थिति नियंत्रित करनी होगी, जिसके लिए ज़रूरी है कि सबको टीका लग जाए। अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और ब्रिटेन ने एक नया समझौता किया है, जिसके तहत ऑस्ट्रेलिया को परमाणु पनडुब्बी बनाने की तकनीक मिलेगी। अपने पड़ोस में हुए इस समझौते को चीन ने शीत युद्ध वाली सोच बताया है। अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और यूनाइटेड किंगडम ने मिलकर एक नया रक्षा समूह बनाया है, जो विशेषकर हिंद प्रशांत क्षेत्र पर केंद्रित होगा। इस समूह के समझौते के तहत अमेरिका और ब्रिटेन अपनी परमाणु शक्ति संपन्न पनडुब्बियों की तकनीक ऑस्ट्रेलिया के साथ साझा करेंगे। इस कदम को क्षेत्र में चीन की बढ़ती सक्रियता के बरक्स देखा जा रहा है। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन ने ऑस्ट्रेलिया के प्रधानमंत्री स्कॉट मॉरिसन और ब्रिटेन के प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन के साथ ऑनलाइन बैठक की। बैठक के बाद तीनों नेताओं ने नए गठबंधन का ऐलान एक वीडियो के जरिए किया। ये गठबंधन इसलिए अहम माना जा रहा है कि चीन के अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया दोनों ही के साथ संबंध लगातार खराब हो रहे हैं। वीडियो लिंक के जरिए अमेरिकी राष्ट्रपति ने बैठक के दौरान कहा कि आज हम एक और ऐतिहासिक कदम उठा रहे हैं और तीनों देशों के सहयोग को औपचारिक करते हुए और गहरा कर रहे हैं। कोरियाई देशों में तनाव बढ़ाने वाले मिसाइल परीक्षणों के बीच अब उत्तर कोरिया ने अनोखा दावा किया है कि उसकी बैलिस्टिक मिसाइलें ट्रेन से फायर की गई थी। रेलकार आधारित मिसाइल लॉन्चर की मदद से उत्तर कोरिया कम कीमत पर ज्यादा मिसाइलें उतारने का प्लान बना रहा है। उत्तर कोरियाई सेना की रेलवे मोबाइल मिसाइल रेजिमेंट ने ये लॉन्च किया था। ऐसा पहली बार है जब इस तकनीक के जरिए शक्ति प्रदर्शन किया है। सरकारी मीडिया के हवाले से जारी बयान में दावा किया गया है कि ये मिसाइलें 800 किलोमीटर तक गई और फिर देश के पूर्वी तट पर सागर में जा गिरी। इसके जरिए नई रक्षा रणनीति के तहत खबरों से निपटने की क्षमता को भी शक्तिशाली तरीके से बढ़ाया जाएगा। नए रेजिमेंट की तैयारी का भी आकलन किया गया और यह देखा गया कि युद्ध के हालात में फायर पावर मिशन की कितनी क्षमता होगी। लॉन्चर एक मॉडिफाइड बॉक्स कार में लगाया गया था। लॉन्च आर्म से मिसाइल जुड़ी थी और यह छत खुलने के बाद लॉन्च पोजीशन में चला गया। किनारे के दरवाजे भी ब्लास्ट के लिए खुल गए। तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB news. नमस्कार।